देयाल दास कल्यानी जिनको पूरा भारत, पूरे भारत में बहुजन, मूल निवासी, समता मेत्री पे काम करने वाले सभी लोग डीडी कल्यानी के नाम से जानते हैं उनका 25 अप्रेल 2021 को कोविट से लड़ते हुए पिछले 10-12 दिन से अमरसर में सरीर अंतो हो गया उन्होंने बामसिफ में बहुत काम किया बामसिफ के संस्थापक सदस्चों में रहे FCI यानि Food Corporation of India में मैंनेजर के पत पर रहे लगबग 70 साल से उपर की आईउ में उनका सरीर का अंतो हुआ चार भासाओं के ग्याता थे हर समय कोई ना कोई किताब अपने पास रखते थे उनके बच्चे अमरेका में सेटल हैं कैई वार बच्चों ने उनको कहा कि आप अमरेका आजाईए उनका मानना था कि जिन्दगी सुरक्षित और लंबी होने की बजाए शांदार होनी चाहिए बाबा साब के पद चिन्नों पे चलते हुए जिन्दगी को बिताना चाहिए जो आदेस बाबा साब ने दिये हैं उनको नरिन तरता से लगातार पूरे करते रहना चाहिए और अपने इसी उदेसे को पूरा करने के लिए वो लगातार काम करते रहे बामसेफ से अलग होने के बाद उन्होंने भारतिया समाज निर्मान संग की स्थापना की जिसके वो राश्टिया धख्ष रहे लगातार महां काम करते रहे लोगों को जागते रहे जगाते रहे एक अच्छे मन और एक अच्छे सरीर और एक अच्छी कड़क आवाज के वो स्वामी थे आप जब भी बोलते थे तो लोग बड़े ध्यान से सुनते थे क्योंकि लोगों को जगाने में आप बहुत ज़ादा एक्सपर्ट थे बहुत ज़्यादा उस्ताद थे कॉरोना काल में बहुत सारे अम्बेट का रनुयाई, बहुजन समाज में काम करने वाले लोग काल के मुह में समा रहे हैं क्योंकि सरकार की तरफ से आक्सिजन, हॉस्पिटल, दवाईया अबेलेबल नहीं हो पा रही है सरकार लगबग फेल हो चुकी है इसलिए जिन लोगों के पास में दवाई की, आक्सिजन की, डॉक्टर की, अस्पिताल की सुविधा नहीं है वो अधिकतर लोग पिछले 10-15-20 दिनों में काफी संख्या में मारे जा चुके हैं फेस्बुक, वार्टसेप पर लगातार खबरे आ रही है उसी संख्या में देयाल दास कल्याने जी यानि डीडी कल्याने जी का भी निधन हो गया सभी में एक शोक की लहर है ऐसा व्यक्ती जो लगातार समाज को जगाता हो उसका सरीर भले ही अंत हो जाए मगर वो कभी अपने विचारों से अंत नहीं होता यहां में एक उनका पांच मनट का छोटा सा वीडियो दे रहा हूँ आप उसको देखें सुनें क्योंकि भगमान बुद्ध कहते हैं कि अनिच्चावत संखारा दुनिया में कोई भी चीज निश्चित नहीं है फिक्स नहीं है जो भी पैदा होता है उच सबका एक ना एक दिन अंत होता है चाहें सूर्य हो, सूरज हो पठवी हो, प्रतवी हो कोई मौसम हो कोई व्यक्ती हो, कोई जानवर हो कोई जीब हो समुन्दर हो, हवा हो ग्रे हो, उप्रे हो यहां तक की यूनिवर्स भी पूरी की पूरी इसको काइनात बोलते हैं वो भी एक ना एक दिन समाप्त होनी ही है उप्रे होता है येस भी कैंड कर सकते हैं कोई प्रेदी चाहने चाहिए मुझे पिस्पार क्या आदा हो था कि एक मारत दिन दुवा रखना हुआ था एक पूकर रखना हुआ था एक तो उसके साथ होने कोई पिस्पार देश हुए हमको कुछ करना ही दे चाहते हैं यह तुपीड है तुदी सस्केथी 183 चुपिया करने वाले लोग जब उनके घरवे जोग करते हैं वाई बस काई नहीं है 52 सेंदे 53 सेंदे सुब्ध प्रस्पिट होने लिए तो आए 183 चुपिया करने वाले लोग हरे हमारे पास सब कुछ है यार रखो आपको गुलाम बनाने के लिए इस देश का सिस्पम ओवर करने लागा है मनोस्ती वाली जी वाली की बस्ती में हमोनी बलटके हाँ हाँ क्या आपकादा कर रहे हैं हम पेरेंगी साथ आगे हैं हम कुछ होते हैं हम अल्पस्दुष्टी वाले लोग हैं वो हमें ज़गा और गुलाम रखने के लिए जान की बाली लगार है और हम कहते हैं हमारे पास ताइम नहीं है याद रखना समय हाँ एक के लिए एक जैसा ही होता है मेरे दिर्दी है हम देश के लिगर अंदोने ज़ाने का काम कर रहे हैं और मुझे ऐसा लग रहा है जब बार बार सुभी जी बोल रहे थे साथियों ये कारे करम है अब मुझे लगता है ये कारे करम नहीं रहा चाहिए कारे करम तब होना चाहिए जब कारे करो मुझे दूफ होता है कि करम चाहिए अपनी एक्सिन की बात कर रहे हैं अरे उन लोगों को दूफो इस देश के अंदर शाथ हजार लोग रोज भूर से मर रहे हैं, साथ हजार लोग में दिर्टी हैं, हाथे बीते अधिकाईओ, हाथे बीते कंचाईओ, आपके पीसे जोग बेखे हुए हैं, उनकी तर विद्धान दो, और हम ये लगा अधार काम कर रहे हैं, अगर ग्रंटरका नहीं रहेगी, ब अब आपना चाहिए, आज करे कार्य करम आपने अरेंज किया है, मेरी दिलती है, मैं एक ही वैसे यह जिना चाहता रहा, कि हमारे अंदर अगर ये बेपैक करने की भावना जो है, कुछ वाकिस देने की भावना, यार रखो आपकी टेमें कुछ भी नहीं है, आप हैरान होंगे के कार्मास यह जो कार्मास है, अतनी गरीबी है उसके घरनदर, वो कहते हैं वो कार्मास जिससे औहाद के संसार के हरे मस्दूर का घर होना चाहिए, देखो अपना घर नहीं है, माले आपका है को कौराया ले, कर मेरे पास कौराया नहीं है, साथी है मिंडन में, 24 सार मैं इसलिए बता रहा हूँ, आपके पास अगर कुछ भी नहीं है, याद रखिए, अगर आपके पास दिमाग का हथियार है, और पैनल की प्रयोग शारा है, दुनिया का हर काम हो सकता है, मेरे बड़े दिनोगों को बिलती है, गरिपिया कम से कम कल्ब पकड़िए, कल्ब रखिए घ्णा बाहा जुट पकार, कहा हाँ, आपके पानी अदेवि किसको बोहते हैं, पाली में बुद बोहते थे, जो निखिए hem करता है। अर रोल कुछ मुद्ञ को रभी हिरता है और अलो जो महलरा चिका पांक करते ने किसम है तो देता है तो पाकिस्स मुनिक यह देता है इसकी हातिय करोड दीटनास हिते हैं जो फ़ू स्भाण में अब वतिश्छ है इसको भीूत अच्छी कर salmon ने निपके जफ्कनी चानी हैं, कोई सी किताब उठागाँ नहां। कोई सी किताब करने की है कि मैं खुब अधन किया है। पूरी हिर्टिय में आपको सफाई काम नहीं देने। दोरी काम होगे थे प्राधिम काम में, या तो जनरल में जाके सभी लेनी है, या कोई खेट में काम करना है, या जानवर से दूर लेना है, अंदा लेना है, या जानवर काड़ेट खाना है, सभाई काम सब अपने आप करेते हैं, ना सड़क होती थी, ना कोई औरिटोरियम होत विश्ठी पूरी इस्टी में पूरे उसकी अंदर भीचोर अपनी सभाईवें आपके आपके लिए तो सभाईवें नहीं तो सभाईकर भी कहां से ये बड़ा नहीं से और वी पात है कभी फिर बताएंगे जिन कि आज का एक हैं बहुत जादा है वह बहुत है हमी चाहिए वो लोग जिनका कोई आधस नहीं होता तीम 22 पर सभी वीडियो बुक कॉपी राइट फिरी है आप अपने पोर्टल पर अपने यूटूब पर अपने फेस्बुक पर या किसी भी जो भी एप है उस पर आप यहां से डाउनलोड करकर टीम 22 से या फेस्बुक से या मेरे पेज से कही से भी कोई भी वीडियो ले सकते हैं उसको डाउनलोड कर सकते हैं उसमें अपने नाम का कुछ भी एड कर सकते हैं या अपनी कमेंट रिक कर सकते हैं उस वीडियो का कोई भी पार्ट आप ले सकते हैं, उसका प्रिंट मैट्रिल भी बना सकते हैं, उसको किसी भी भासा में आप बदल सकते हैं, उसका आउडियो चेंज कर सकते हैं, उसका वीडियो ले सकते हैं, आप जैसे भी चाहें Team 22 की किसी भी वीडियो का या सारी वीडियो कर सकते हैं यह हमेशा copyright free थी और हमेशा copyright free रहेंगे हमारा सिर्फ इतना काम होता है कि महापुर्सों की जो बाते हैं उन बातों को हम सरल भासा में आम भासा में आप तक पहुंचा देते हैं अब आगे आपका काम है कि आप अपनी भासा में बदल के या ऐसा का ऐसा शेयर करके या इसको आगे भेज कर या इसका लिंक भेज कर या इसमें से कोई भासा बदल कर या इसको प्रिंट कर कर या इसको लोड कर कर या डाउनलोड कर कर या इसको टीवी में बच्चों को दिखा कर या किसी को गिफ्ट कर कर जैसे भी चाहें वैसे इसको आगे पहुंचाएं ध धम की सेवा सबसे बड़ी सेवा है क्योंकि धम दान, धम को देना सभी देने में, यानि जितना भी हम किसी को देते हैं, दान देते हैं, उनमें सबसे बड़ा माना चाता है, अगर आपको लगता है किसी वीडियो में कोई परिशानी है, तो आप हमें लिख के भेज दीजिए, हम दूसरा वीडियो बनाकर आपको भेज देंगे आप धम की सेवा में साहिक बने धम आपको खुब लाब लाब देगा धम आपको लाब देगा आप धम को लाब देंगे यह दोनों इंटरचेंज है यही धम की प्राकरतिक नियम है धन्यवाद सरेन गच्छा मूँ तम्मं सेनम गच्छा मूँ